Hi friend, Neetu creative corner में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कैंडल होल्डर। इसे बनाना बहुत आसान है। इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले पुट्टी का डो तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, बॉल पुट्टी का डो हम सिर्फ पानी से तैयार करेंगे। इसमें किसी भी तरह का फेविकॉल या ग्लू मिक्स नहीं करेंगे। बॉल पुट्टी का perfect dough कैसे बनाते हैं इसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फ्रेंड्स, उसके बाद हम कोई भी एक पॉलीथीन लेंगे और दोनों तरफ से उसे कट करके बीच का पार्ट निकाल लेंगे। एक ग्लास लेंगे और पॉलीथीन को सेलो टेप की हेल्प से चिपका लेंगे। एक पॉलीसीट पर कोई भी पाउडर लेंगे और उसे उस पर फैला लेंगे। पुट्टी का डो इस पे रख के पेन या बेलन की हेल्प से इसे बेल लेंगे। बेलने के बाद हम ऊपर के पॉलीसीट को हटा देंगे। इसे आप बहुत आराम से निकालें। पॉलीसीट निकालने के बाद इस पॉलीसीट को इसी पे रख दें और इसे पलटकर दूसरे तरफ के भी पॉलीसीट को निकाल लें। जिस ग्लास पे हमने पॉलीथीन चिपकाया है उसी ग्लास से एक छोटा सर्कल कट करें और ग्लास के ऊपर वाले सिरे पर चिपका दें। उसके बाद बीच वाले पार्ट में भी बॉल पुट्टी चिपका लेंगे और पानी की हेल्प से इसे मिला लेंगे। फ्रेंड्स, पुट्टी का डो आप अपने क्राफ्ट के मुताबिक ही बनाएं। आप ज़रूरत से ज़्यादा पुट्टी का डो तैयार मत करिए। पुट्टी का डो बहुत ही जल्दी सूखने लगता है। इसे हम बस तीन से चार घंटे तक ही यूज कर सकते हैं। अगर बीच में भी अगर आपका पुट्टी का डो अगर सूख जाए तो आप इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करके इसे यूज कर सकते हैं। पुट्टी चिपकाने के बाद जो अनइवन एरिया है उसे हम कट करके हटा देंगे। अपने फिंगर पे पानी लगा के हम इसे स्मूथ कर लेंगे। पानी से स्मूथ करने के बाद हमें जितना बड़ा कैंडल होल्डर चाहिए हम इसे उतना बड़ा कट कर लेंगे।
कट करने के बाद हम Cutter की हेल्प से कट करके कुछ डिज़ाइन बना लेंगे। डिज़ाइन बनाने के बाद इसे तीन से चार घंटे के लिए सूखने के लिए रख देंगे। जब ये अच्छी तरह से सूख जाएगा तो इसे ग्लास से निकालने में बहुत आसानी होगी। ये प्रॉपर सूख गया है तो अब हम इसे ग्लास से बाहर निकाल लेंगे। इसके बाद अनइवन पार्ट को सैंड पेपर की हेल्प से मिला लेंगे और उसके बाद कलर करेंगे। फ्रेंड्स, आप कलर अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, आपको जो कलर पसंद है आप वो कलर करें। बस जो आप कलर कर रहे हैं वो एक्रेलिक कलर होने चाहिए। मैंने जो कलर यूज किए हैं मैं उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। फ्रेंड्स, कलर करते समय एक बात का खास ध्यान रखें, जब आपका एक कलर सूख जाए उसके बाद ही उस पर कोई दूसरा कलर करें। इसके अंदर साइड मैंने लाइट ग्रीन कलर से कलर किया है और ऊपर की साइड में मैं लाइट स्काई ब्लू कलर दे रही हूँ। मैं अंदर वाले एरिया पे कलर की हेल्प से कुछ डिज़ाइन बना लूँगी। आप चाहें तो ये डिज़ाइन भी बना सकते हैं या आपको जो डिज़ाइन पसंद है आप वो डिज़ाइन बना सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारा कैंडल होल्डर बनके तैयार हो गया है। इसमें आप कैंडल रख के जलाएं और लाइट्स ऑफ कर दें। उसके बाद इसकी असल खूबसूरती देखें। फ्रेंड्स, आप इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं। आप इसे ज़रूर से एक बार ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी तो एक लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।